ओम शांति। आज आपका इकहत्तरवें दिन का वरदान, ऐसा वरदान जिसमें परमात्मा हमें एक गुप्त रहस्य, एक छोटा सा बहुत ही सिंपल सा रहस्य बता रहे हैं, जो कि हम हर दिन महसूस करते हैं, अनुभव करते हैं, लेकिन पहचान नहीं पाते। ये ऐसा अनुभव जिसके द्वारा हम सीख सकते हैं कि कैसे माया के प्रकोप से हम कैसे अपने आप को बचा पाएँ और उसको हम एक छोटे से खेल जैसा समझें, उसको बहुत सीरियस ना लें, चाहे वो किसी व्यक्ति से आ रहा हो परिस्थिति, चाहे वो किसी पदार्थ से, क्या किसी भी वस्तु से वो परिस्थिति आए हमें। पर स्थिति मतलब कि किसी और के द्वारा आई हुई हमारी स्थिति पर छोटी सी भी ऊंच नीच आए तो उसको कहते हैं परिस्थिति। तो हमारी स्थिति जब ऊपर नीचे होती है किसी के कारण तो उसको परिस्थिति कहते हैं। और इस परिस्थिति में हम कैसे अचल अडोल रहें और हमें कोई इसका असर ना पड़े। तो आइए देखें बाबा कहते क्या है आज के वरदान में। तो बाबा कहते हैं, माया के विघ्नों को खेल के समान अनुभव करने वाले मास्टर विश्व निर्माता भव। परमात्मा प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी में आकर के हमें ब्रह्म कुमार कुमारी बना करके हमें सत्य धर्म की स्थापना, सत्य धर्म कौन सा? जो कि आत्मिक धर्म हो। ऐसा कोई धर्म नहीं जो कि कोई हिंदू या मुस्लिम या सिख या ईसाई कहलाता हो, लेकिन जो कि सारे धर्मों की नींव हो, एक ऐसा फाउंडेशन जिससे सारे धर्मों को ज्ञान मिले, सारे धर्मों की आत्मा को शांति मिले, सारे धर्मों की आत्माओं को प्रेम, सुख, आनंद महसूस हो, तो उसकी नींव बनाते हैं, तो उसको कहते हैं विश्व निर्माता। निर्माण करना है नए विश्व का। तो परमात्मा कहते हैं जैसे कोई बुजुर्ग के आगे छोटे बच्चे अपने बचपन के अलबेलेपन के कारण कुछ भी बोल दें, अलबेलापन मतलब केयरलेसनेस के कारण, छोटे बच्चों को तो सद्बुद्धि उतनी नहीं होती उस समय, तो कभी भी वो कुछ भी कह देते हैं। कभी-कभी गोद में बैठे होते हैं तो अपने माता-पिता को भी या दादा-दादी को भी थप्पड़ मार देते हैं, है ना। कभी मुस्कुराते हैं, कभी चिढ़ाते हैं, कभी गलती से कहीं कुछ गलत सीखा हो तो कहीं कहीं गालियाँ भी निकालते हैं अनजाने अनजाने में, देखा जाए तो अनजाने में ही, है ना। तो परमात्मा कहते हैं कुछ अलबेलेपन के कारण कुछ भी बोल दें, कोई ऐसा कर्तव्य भी कर लें तो बुजुर्ग लोग समझते हैं कि यह निर्दोष, क्या है, निर्दोष है, अनजान है, उसको पता नहीं है कि इससे किसी को कुछ हानि हो रही है, मुश्किल हो रही है, दुख हो रहा है। छोटे बच्चे हैं, उनको हम कोई बड़ी सज़ा नहीं देते, उनको हम पुचकार करके प्यार से समझाते हैं, बस इतना करते हैं ना, क्योंकि छोटे बच्चे हैं।
कोई असर नहीं होता है, आप उसको क्या करते हैं, सुधार लेते हैं, कोई आपको असर नहीं होता है। औरों की गलतियों को भी सुधार देते हैं, बच्चों की गलतियों को भी आप छुपा देते हैं, उनको सीख दे करके छुपा देते हैं, है ना, है ना। ऐसे ही जब आप अपने को मास्टर विश्व निर्माता समझेंगे, जब समझेंगे कि मैं जो विश्व का निर्माण कर रही हूँ आत्मा या कर रहा हूँ आत्मा, मैं अगर जब आगे बढ़ूँगी या बढ़ूँगा तो मुझे बहुत विघ्न आएंगे। कभी-कभी मुझे ये भी होगा कि मैं किसी के साथ में इस ज्ञान की चर्चा कर रहा हूँ और अचानक से कोई विघ्न आ जाए, कोई डिस्टर्ब करे आपको, तो आपको उसको एक बचपन का, बच्चे का, बचपने का खेल समझना है। उसमें अगर आप इरिटेट हो गए तो परमात्मा कहते हैं ये ज्ञान तो आपको शांति सिखाने वाला है, इरिटेट होने वाला नहीं, आपको क्रोध सिखाने वाला नहीं है, तो शांति सिखाने वाला है। तो उस समय इन चीज़ों को समझ करके आप आगे बढ़ें। आपने किसी को बुलाया MEDITATION के लिए, वो आए नहीं आपके पास में, आप चिंता में पड़ गए, क्या हुआ, क्यों नहीं हुआ। इन चीज़ों को भी परमात्मा कहते हैं खेल समझें। आप चाहते हैं कि आप आगे बढ़ें, आप MEDITATION के लिए बैठे हैं, लेकिन किसी ने बाजू में बहुत तेज़ म्यूज़िक ला के बैठा हुआ है कोई व्यक्ति, या कोई आवाज़ आ रही है, ढंग ढंग आवाज़ कर रहा है कोई बहुत ज़्यादा, आप मेडिटेट नहीं कर पा रहे हैं। उसमें चिड़चिड़ा ना होने के कारण आप क्या कर पाएंगे, आप अपनी स्थिति को बना पाएंगे, आप विश्व को निर्माण कर पाएंगे। परमात्मा कहते हैं स्व की स्थिति से ही आप परिस्थिति को सामना कर पाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कोई असर नहीं होता है। ऐसे ही जब आप अपने को मास्टर विश्व निर्माता समझेंगे तो यह माया के विघ्न बच्चों के खेल समान लगेंगे। तो कभी क्रोध किसी ने कर दिया आपके ऊपर, या किसी ने अहंकार दिखा दिया, किसी ने आपको नीचा दिखा दिया, आपको ये सब बचपने का खेल दिखाई देगा, क्योंकि आपके अंदर क्या है, आध्यात्मिक ज्ञान है, आप इन चीज़ों से ऊपर उठ चुके हैं। तो किसी के ये छोटे खेल, बचपने के खेल, कोई क्रोध कर रहा है तो आपको बचपना लगेगा वो, कोई अहंकार दिखा रहा है तो आपको लगा कि इस आत्मा के अंदर इतनी सुख शांति या इसके अंदर इतनी ज़्यादा संतुष्टता नहीं है, इसलिए इसको अहंकार आ रहा है, इसको अलबेलापन आ रहा है, वो कुछ भी मुख से बोल रही है, कुछ भी बोल रहा है व्यक्ति, तो आपको इसका कोई असर नहीं पड़ेगा, आप उसको बचपने का खेल जैसा देखेंगे। माया किसी भी आत्मा द्वारा समस्या, विघ्न व परीक्षा पेपर बनकर आ जाए, किसी ने आपको गाली कर दी, किसी ने आपको बला भला बुरा बोल दिया, लेकिन आपको इसका असर ही नहीं होगा, क्योंकि आपको पता है कि जिसके पास जो होता है वो वही देता है, और जिस आत्मा की स्थिति आज अच्छी नहीं हो सकता वो कल ठीक हो जाए। लेकिन अगर आपने उसी चीज़ को 10 साल तक, 10 दिन तक, 20 दिन तक, एक महीने तक दिल में रखा तो आपकी स्थिति बिगड़ेगी, तो परिस्थिति आ जाएगी वो। तो परमात्मा कहते हैं वह परीक्षा पेपर बनकर आ जाए तो उसमें घबराएंगे नहीं, लेकिन उन्हें निर्दोष समझेंगे, जैसे बच्चे को समझते हैं। तो परमात्मा चाहते हैं हम इस स्थिति में पहुंचे ताकि हम सदा ही शांत, सदा ही सुखी सदा ही खुश और संतुष्ट रहें। तो आज इस वरदान को आप फिर से सुने, फिर से समझें औरों के साथ शेयर करें। इसके साथ ओम शांति।